तीन बेटियाँ। सरिता के घर में तीन बेटियाँ थीं। दो नौकरी करती तो एक पढ़ाई।
अरे दवाई खत्म हो रही है, कोई है जो लेकर आएगा?
तभी बड़ी बेटी रिया आ जाती है। हाँ पापा, ये रही आपकी दवाई। अभी खत्म होने में वैसे दो दिन बाकी है।
दो दिन पहले ना बोले तो कौन सुनेगा? चिल्लाना तो पहले से पड़ता है ना कि सामान खत्म है। अच्छा जल्दी से छोटे चाय बना दे दीदी के लिए।
जी माँ।
और हाँ, पकोड़े तल लेना, बारिश का मौसम है, मजा आ जाएगा।
मैं बाजार से आलू ले आती हूँ माँ, खत्म हो रहे हैं। घर का सारा काम बिल्कुल परफेक्ट चल रहा था। दोनों बेटियाँ पढ़ाई के बाद नौकरी कर रही थी और छोटी पढ़ाई, पिता की पेंशन और अपना मकान। लेकिन पास की कमला चाची।
और रियासिया की माँ, तुम लोगों को कितने सालों से देख रही हूँ, परेशान ही देखा। भगवान एक बेटा दे देता तो।
अब किसी जन्म का कर्म खराब रहा होगा चाची, जो लड़का नहीं हुआ। वैसे काश एक लड़का हो जाता।
पास छोटी बैठकर पढ़ रही थी। वो माँ की बात सुनकर किताब बंद कर देती है और खिड़की में खड़ी हो जाती है। खिड़की के बाहर रवि, जो कि पास ही में रहता है।
अरे छुटकी, क्या सारा दिन किताब में नजर गड़ाई रहती है? मैं नकल करना सिखा दूंगा, तू आराम से पास हो जाएगी। आजा, चलना, सब बाहर खेल रहे हैं।
तू तो लड़का है, फिर पढ़ता क्यों नहीं? तेरे सर पर तो माँ पिता की जिम्मेदारी भी है ना।
<laughs> कैसी बात कर रही है यार, जिम्मेदारी मेरी नहीं पिता की है।
पिता की क्या जिम्मेदारी बता?
देख, माता पिता लड़की की शादी के लिए पैसा जमा करते हैं, उसकी शादी कराते हैं, उसे पढ़ाते भी हैं, है ना?
हाँ, वो तो सभी माता पिता करते हैं। क्या लड़की की शादी नहीं करते? उसकी भी तो करते हैं ना।
हाँ करते हैं, लेकिन क्यों, कैसे? <laughs> सुन, वो लड़के को पढ़ाते हैं इसलिए कि वो बुढ़ापे का सहारा बनेगा। शादी करते हैं कि उसकी बीवी आकर घर संभालेगी। लेकिन बेटियों के लिए कोई स्वार्थ होता है नहीं ना?
हम्म, तभी तो पैदा होते ही मुंह बन जाता है। अब तू सोच, तू किसी के घर जाए और वो तुझे देखकर मुंह बना ले तो कैसा लगेगा?
वो तो पागल होते हैं। बेटियां जीवन भर माँ बाप के लिए सोच ले, लेकिन फिर भी वो उसे अपना नहीं मानते। बेटे दिन रात निखट्टू बने रहे, लेकिन उम्मीद उन लोगों से फिर भी बहुत होती है, है ना?
चल छोड़ना, तो ये बता कि किस ज़िम्मेदारी की बात कर रहा था तू पिता की?
अरे यही कि अगर बेटे को बुढ़ापे का सहारा और रिटर्न के रूप में देख रहे हैं तो इन्वेस्ट भी तो अच्छा करना चाहिए ना।
छुटकी समझ जाती है कि समाज की सोच क्या है और चाहे जो हो जाए उसे किताब बंद नहीं करनी। तभी वहाँ बड़ी बेटी आ जाती है। माँ, अरे ओ माँ, ये ले मिठाई खा ले।
क्या हो गया? लड़का पसंद आ गया क्या कोई? भाई ऐसा हो तो मिठाई ना ही खिला। चली जाएगी तो घर कैसे चलेगा?
अरे लड़की को क्या जीवन भर बिठाने का इरादा है? तू बता बेटी, किस चीज़ की मिठाई खिला रही है? क्या हो गया?
अरे पापा, आपको पता है ना, जिस डॉक्टर के अंडर में मैं काम कर रही थी, उन लोगों ने मेरे काम को देखते हुए मेरी स्कॉलरशिप पास करवा दी है। अब अस्पताल में ही क्लास चला करेगी, आगे की पढ़ाई भी और पैसे की कमाई भी।
ये तो अच्छी बात है। तू पढ़ जाएगी तो छोटे को भी अपनी राह लगा लेना। बाकी मछली तो वैसे ही ऑलराउंडर है।
तीनों बेटियों के बाद भी उन लोगों के घर किसी चीज की कमी नहीं थी। पापा, ये लीजिए कार की चाबी, मैंने आपके लिए कार ली है। अब आप कहीं भी जाएँ तो अपनी कार से जाइएगा।
अरे क्या ज़रूरत थी? जितना खर्च करोगी दहेज मांगने वालों के मुँह भी उतने ही खुल जाएँगे।
तो हम दीदी की शादी ऐसे घर में करेंगे ही नहीं जहाँ शादी के लिए पैसे मांगने की जरूरत हो। अरे जो खुद खड़ा नहीं होगा वो हम लोगों के कंधे में क्यों शादी करेगा? क्यों पापा?
अरे शादी में तो दहेज मैंने भी लिया था तो क्या मैं तेरी माँ के कंधे पर हूँ? खुद की पेंशन है, बेटियाँ कमा रही हैं, मज़े हैं। बस एक मलाल है कि बेटा नहीं हुआ।
पापा, जब आपने बोला कि मजे हैं, मैं तभी समझ गई थी कि अगली लाइन में आप यही बोलेंगे कि मलाल है। <laughs> कोई बात नहीं पापा, फ़िलहाल आप ये कार लेकर घुमाओ, माँ तुम भी जाओ पापा के साथ। दोनों पति पत्नी बेटी की दी गई गिफ्ट कार में बैठकर घूमने निकल रहे थे कि पड़ोसी बोल पड़ता है।
अरे भाई साहब, नहीं कार, यहाँ तो साइकिल भी बेचने की नौबत है।
नज़र ना लगाइए भाई साहब। जीवन में कार का सपना पूरा होना हम लोगों के लिए तो बहुत बड़ी बात है।
हाँ हाँ लाखों की कार हम हज़ारों की कमाई वालों के लिए कहाँ मुमकिन थी। ऊपर से तब जब कोई बेटा भी नहीं है। वैसे भाई साहब, आपकी साइकिल बिक क्यों रही है? भगवान की दुआ से तो आपके चार लड़के हैं।
हाँ हाँ आपको तो हेलीकॉप्टर से घूमना चाहिए।
और खा हेलीकॉप्टर भाई साहब, अब क्या छुपाना? दो लड़के तो कुछ कमाते ही नहीं, सारा दिन टीवी मोबाइल में लगे रहते हैं। और बड़े दो जो किसी तरह जिम्मेदार बने भी हैं, बहू के कहने पर एक पैसा हम लोगों को नहीं देते, ना इज़्ज़त है ना मान सम्मान।
हाँ भाई साहब, भाभी बता रही थी, बहू के होते हुए भी नौकरानी की तरह सारा दिन लगी रहती है घर के कामों में।
आप किस्मत वाले हैं भाई साहब, जो बेटियाँ घर के साथ साथ बाहर का काम भी पूरी ज़िम्मेदारी से संभाल रही हैं। <laughs> हाँ वो तो है, लेकिन कब तक? एक ना एक दिन तो ससुराल निकल जाएँगी। फिर तो वही हम दोनों और वही पेंशन। <laughs> आप लोग भी कौन सा संजीवनी बूटी खा कर आए हैं? <laughs> चलिए चलिए जाइए, नई कार का मज़ा लीजिए। अच्छा ऐसा करते हैं, मेरी बहन के घर चलते हैं, काफ़ी वक्त हो गया है मिले।
दोनों बहन के घर जाते हैं, जहाँ उसकी बहन और उसका पति बैठकर चाय पी रहे होते हैं।
अरे भाई भाभी, आज रास्ता कैसे भूल गए आप लोग?
अरे हम तो फिर भी भूल गए, तुम तो कभी नहीं आते हमारे घर।
अरे कोई आने का साधन भी नहीं है ना, अब बस से आना हम लोगों के बस की बात तो रही नहीं भाई।
अरे दीदी, दो दो कार थी आप लोगों की, कहाँ गई?
भाभी वो तो जिसकी थी वो ले गया।
मतलब?
दो बेटे हम दोनों से अलग हो गए हैं, अपनी कार ले गए, अब हम दोनों अकेले, खुद बनाना खुद खाना।
भाई बहन के घर से मिलकर बेटी की गिफ्टेड कार में बैठकर निकल जाते हैं।
काश हम लोगों को भी लड़का हो जाता।